वेलकम फ्रेंट्स अभ्यास ऑनलाइन क्लास की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि बहुत जल्द ही एंटी पीसी के एक्जाम होने वाला है तो एंटी पीसी में द को प्रैक्टिस के माध्यम से वीडियो को सुरूरी सिलास तक ज़रूर देखे तो दोस्तों हमारे पहला प्रशन आप देखलीजीए पढ़ लेते हैं उसके बाद आप समझेए उसके बाद दोस्तों अगर मेरे बताने से पहले आपकी इसका आंसर निकाल लेतो है दो वीडि उन्हे 9 चुछी जो हो एक जाते हैं एक जाना वार दर अलयों पूछा जाते हैं नश्राइम Śैन 2 फिर पर प्रश्ण निदे का स्वां कंई pos तो दृस्ट्स्तों यह बहुत ही सब्यक्रा ऐए से करोगे सब्सक्राइब् चिंगर लेकिन अगर तीनों को जोन देते हैं तो हमारे पास कितना आता है उसका योग जो है दोस्तों 15 के बराबर आ जाता है तो उस संख्या का जो मध्ध वाला वर्ग है मध्ध संख्या का वर्ग क्या हो जाएगा हमको ये बताना है अब इसको solve करने के लिए कैसे करोगे देखी तीन क्रमागत बोल दिया चार क्रमागत बोल दे पांच क्रमागत बोल दे और उसका योग फल दे दे तो आने वाली जो संख्या होगी हमारा वो क्या हो जाएगा मध्यका होगा ठीक है मध्यका होगा अर्थात क्या हो जाएगा हगर हम लोग इसको भाग देते हैं तो क्या हो जाएगा तीन एकम तीन पंचे 15 हमारे पास मध्यकी संख्या कितना हो जाएगी पांच हो जाएगी दे इसी तरीके से दोस्तों कितना भी दे तो हमको क्या करना है क्रामागत बोल देगा तो जब भी पूछा जाएगा तो तीन क्रामागत बोल दिया तो तीन से भाग देंगा चार क्रामागत बोल देता तो किसके भाग देते दोस्तों इसको चार से भाग दे देते ठीक है अब इस simple trick था दोस्तों अगर आपको यह समझ नहीं आ रहा है कि क्या करना है भूल गए हो आप तो कैसे करोगे आप इसको तीन क्रमागत संख्या बोल रहा है तो तीन क्रमागत क्या मालोग हमारे पास क्या हो जाएगा एक तो x हो जाएगा अब long method बता रहूं दोस्तों आपको ठीक है अगर वो long time आपको याद रहाएगा equation के मद्ध हमसे ठीक है तो हमारे पास क्या हो जाएगा x हो गया पहली संख्या अब क्रमागत बोल रहा है तो क्या हो जाएगा दूसरी संख्या क्या हो जाएगा x प्लस 2 हो जाएगा और तीसरी संख्या क्या क्या हो जाएगा हमारे पास जो चारर संख्या जितने हैं उसको जोड़न देते हैं और फैसर को पहले हैं इक है रहे तरक झितना है एक है पास कितना हो जाएगा昨 चैват. जो 15 में से 3 चला जाएगा, जब Bloody रहेंगे तो 15-3 करोगे, तो कितना आजाएगा, आपके पास हो जाएगा, 12, और इधर कितना है दोस्तों, 3x है, ठीक है, तो अब क्या हो जाएगा दोस्तों, x सकमान हमको निकलना है, तो x सकमान कैसे निकल जाएगा, 12 बटे, 3 हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा दोस्तों 3, 4 हो जाएगा 12 ठीक है तो आप देखिए 4 आया तो 4 क्या है हमारे पास x माने थे तो x हमारे पास क्या है पहली संख्या और दूसरी संख्या क्या है x प्लस 1 है ठीक है तो हमारे पास x कितना है आया हमारे पास 4 आया और प्लस 1 है हमारी दूसरी संख्या तो प्लस वन कर देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा पांच आ जाएगा तो पांच हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों मध्ध की संख्या और आंसर क्या निकालना है हमको मध्ध संख्या का वर्ग निकालना है तो पांच हम कितना हो जाएगा 25 तो हमारे बी ऑप्सन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा सिंपल सथा ठीक है बताने के लिए दोस्तों मैंने लॉंग टम जो है आपको दोनों मेथट समझा दिया सौर्टकट मेथड और दोनों लॉंग टम मेथड ठीक है तो आपको जो अच्छा लगते हैं आप उसको यूस करके आप निकाल सकते हो किसे लाब हुआ की हानी ठीक है तो हमको आइससे कोशन आपको देखने की मिलेगा जिसमे आपको पूछा जायेगा कि बताहिए कि उसे लाब हुआ की हानी तो हमारे chances दोस्तों solve करने के थोड़ा सा confusion में हो जाता है ठीक है तो अब इसमें औरेडी हानी दिया है तो हानी वाले निकालना है ठीक है तो देखिए हमारे पास क्या है एक आवेतन कितना है पचास प्रतिसत घटा दिया गया मान लो क्या करेंगे अब इस तरीक एक आता है त जब भी मानते हैं प्रतिशत में हमको क्या मान लेते हैं 100 से स्टार्ट करते हैं मालो क्या है एक आवेतन कितना है दोस्तों 100 है तो 100 का दोस्तों 50 प्रतिसत घटा दिया गया अब 100 का 50 प्रतिशत का मतलब गूणा प्रतिसत का बटे 100 हो जाएगा ठीक है तो यह कितना हो जाएगा उसके पास कितना रूपाय हो जाएगा 50 रूपाय उसका कम हो गया अर्थात उसका मूल वेतनफ कितना हो जाएगा दोस्तों 50 रूपाय हो जाएगा अब बाद में क्या हो रहा है यहां तक स्वाल हो गया अब आ स्टाटिंग में क्या माने थे सो रुपाय माने थे न उसका वेतन सु रुपाइं क्या करते हैं 50 प्रतीसाद घटा दिया तो akan 50 प्रतीसाद हुआ ठीक है थी 넣고 किया करेंगे फिर से 50 प्रतीस अब भ狂न हैma n बढ़ रहा है देखिए जब उसका 50% घटा तो वो उसका वेतन कितना हो गया 50 रुपए मिल रहा था उसको ठीक है अब जब उसको फिर से 50% बढ़ा दिया गया तो 50 का फिर से कितना बढ़ गया दोस्तों 25 रुपए और एक्ष्टा उसमें होना स्टार्ट हो जाएगा तो पहले वेतन था उसको कितना मिल रहा है जब उसको 50 रुपए घटा दिया और पहले उसको मिल रहा है दोस्तों 75 रुपए मिल रहा है तो हानी कितने की हुई हानी आपको देखने ही से समझ आ रहा है पहले उसको 100% मिल रहा है तो हानी कितने की हुई हानी आपको देखने ही से आपको देखने के मुल रहे है 25% जो कि क्या है loss में है तो हमारा एक option क्या हो जाएगा सही हो जाएगा तो मैं उमीद करते हूं दोस्तों इस तरीके के question जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से उसको जरूर सौर कर लोगे आपको बीना problem के ठीक है आप आसानी से ही निकाल सकत होगे फिर से उसका 50% फिर से निकाल लोगे ठीक है तो यहां से भी आपका निकल जाएगा 100 से यह 100 कट गया 50 से कम 50 50 दूनी हो गया 100 दो एक कम दो और दो 25 हम क्या हो जाएगा, आप का पूरी तरीके से, दोस्तों क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा, अब यह 25 जवाया है, उसका क्या है, अहाँनी प्रतिशत है, ठीक है, तो इस तरीके से यह भी तो उमीद करते हूं दोस्तों इस तरीके के प्रस जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से जरूर स्वाल कर लोगे अब चलिए देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट कोशन नेक्स्ट कोशन बहुत ही सिंपल सा प्रश्ण है दोस्तों आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा प्रश्ण बोड़ रहा है कि दो संख्याओं का योगफल योगफल अर्था जोणना है और गुणनफल मतलब गुणा करने के पसचा जो आंसर आएगा वो ग योगफल आएगा तो योगफल क्या होगा हमको यह बताना है नीचे 4 आपको दिखाई दे रहा है अगर मेरे बताने आंसे पहले दोस्तों अगर आप स्वाल कर लेते हो तो बहुत ही वेरी गूड और कोशन कोड़ने के लिए दोस्तों वीडियो को पाउस कर लिजिए देखिए एक का व्यूत्करम क्या होता है एक बटे एक ठीक है अर्थात अंस में जो रहता है हर में रहता है उसको हम जब पलड देते हैं तो वो क्या बन जाता है हमारा व्यूत्करम बन जाता है जैसे देखिए 36 बटे 13 दिया है इसका व्यूत्करम लिखूंगा तो क्या हो 5 है और 6 है ठीक है तो योगफल हमारे पास 5 है तो किसको किसको जोने की हमारे पास योगफल 5 है और गुननफल 3 आ जाएगा ठीक है तो हमारे पास एक तो 3 है और क्या हो जाएगा 2 है अगर जोन देते हैं तो कितना आ जाएगा 5 आ जाएगा और इसी को अगर 3 गुना 2 कर देते तो योग फल कितना आ रहा है हमारे पास 5 आ रहा है और गुणन फल कितना रहा है चाहे आ रहा है तो दोस्तों आप इसको आसानी से समझ सकते हो इस तरीके का प्रश्ण जब भी पूछा जाएगा और इसी तरीके से आप इसको सौल कर पाओगे ठीक है यहां तक आपको समझ आ गया अब प्रश्ण में आगे यह पूछ रहा है कि तदा अनुसार उनके वर्गों के व्यूत क्रम अब वर्ग निकालना है पांच का वर्ग कितना हो जाएगा दोस्तों पच्चीस हो जाएगा और च्छै का वर्ग कितना हो ज जाएगा चार हो जाएगा ठीक है अब इनके व्यूत क्रम बोल रहा है तो नौ का व्यूत क्रम क्या हो जाएगा एक बट्टे नौ हो जाएगा और चार क्या हो जाएगा एक बट्टे चार हो जाएगा अब इसको सौल करना है दोस्तों तो क्या हो जाएगा योग करना है क्य यह सब आपको आना चाहिए बेसिक चीजे हैं, बहुत important होता है, कहीं भी इसका use हो ही जाता है, ठीक है, आप देखें, आप इसको solve करोगे दोस्तों, तो क्या होगा है, सबसे पहले आपको निकालना होगा, यहाँ पास इसका जो निकालोगे, दोस्तों, क्या निकालोगे, यह फिर आप क्या कर सकते हो, तीरियाग गुना कर दो, तीरियाग गुना करोगे, और नीचे में क्या करोगे, नीचे का नीचे इसका दुना कर भी सकते हो, ठीक है, तो 4 एकम 4 हो जाएगा, और तीरियाग गुना करोगे, तो क्या हो जाएगा, 9 एकम 9 हो जाएगा, तो यह क्या चार दोश्तों कितना हो जाएगा हमारे पास आ जाएगा 13 और बट्टे में कितना आ जाएगा 36 ठीक है कितना आ जाएगा 36 तो 13 बट्टे 36 रिज़क क्या ब्रखव प्लस चार का वित्क्रम निकालेंगे एक बटे चार दोस्तों मेरे बोलने में अगर आपको कर सकते हो यह फीचर आपको यूट्यूब डिए प्रोवाइट कर सकते हैं कि थिक्षा तो internet speed के अनुसार आपको उसको adjust जरूर कर लिजेगा ठीक है चलिए अब देख लेते हैं next question next question बहुत ही simple सा है दोस्तों प्रश्ण बहुत ही important है और इस तरीके प्रश्ण पूछा जाता है प्रश्ण है एक संख्या के दोगुने में पांच जोणने पर योगफली की साता है तो उ दोगना में पांच जोणने पर क्या करेंगे दोगना में क्या कर दिये पांच जोण दिये तो योगफल कितना आ जाता है 21 आ जाता है 21 आ गया तो उस संख्या का आधा क्या होगा तो प्रश्ण में क्या बहुत है उस संख्या का आधा क्या हो जाएगा तो मालो हमारे पास क् 2 option method to solve करेंगे, तो हमारा answer आसानी से आ जाएगा, देखीए, हमें X command em हमा 4 में से, उसमें से ठीक है, तो 4 में जो option दिया है, उसी में से हम लोग क्या करेंगे, opener को better जाएंगे, तो हमारा हमको answer देखने को मिल जाएगा, तो सबसे पहले हमारे पास दोस्तों सभी संख्याओं का योग दोस्तों का हो रहा है पहले option देखे लेते हैं 16 तो 16 जो है दोस्तों अध्या वोड़ रहे है ना 16 दुनी 32 करेंगे तो अल्रेडी योग से ज्यादा हो रहा है तो हमारा a option तो गलाथ हो जाएगा हमां को देख ले और आरहे हैं कि 21 नहीं आ रहरे हैं तो हमारा क्या हो जाएगा हमारे बी ऑप्सटन भी गल्टू हो जाएगा चली में चल्ड़ हो रहे हैं हमारे आप सुल्गे दीख लेते हैं ठीक है अब चली हम लोग सॉल करके देख लेते हैं option 4 को option 4 में क्या दी है संख्या दी है 4 मान लो हमारी संख्या क्या है 4 है तो 4 का दुगना क्या हो जाएगा दोस्तों हमारे पास 8 हो जाएगा ठीक है अब 8 का हमारे पास क्या हो जाएगा ये x plus 2 है ना x into 2 है तो क्या करेंगे 8 दूनी कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा, यहाँ तक हो गया 16, इसको 16 किये तो कितना है, 16, अब प्लस 5 बोल रहा है 16, 5 कितना होता है, 21 होता है तो हमारा क्या हो रहा है, option डी पूरी तरीके से satisfy हो रहा है, तो हमारा D option क्या हो जाएगा सही हो जाएगा, देखे प्रशन एक पर फिर से समझ ली दिये तो उस संख्या का आधा क्या हो जाएगा, यह पूछ रहा है तो हमारा उस संख्या, वो संख्या क्या है, हमारे पास आधा 4 है अगर फुल संख्या निकालने तो क्या हो जाएगा, 8 हो जाएगा है ना अब 8 का दूगना क्या हो जाएगा दो हो जाएगा अब 2 में क्या दूगना करने के पर चाथ हमको कितना जोड़ना है 5 जोड़ना है तो 8 दूगनी 16 16 5 कितना हो जाएगा 21 तो question क्या according put हो रहे हैं तो यही तो हमारा क्या है question solve करना था अब दोस्तों इंसके लिए sort method तो बिल्कुल भी नहीं है तो question को आपको पढ़ना है फट से समझना है और go to option method लगता है तो go to option method लगा दीजिए और या फिर answer question तयार करके आप उसको solve कर लिजिए वीडियो का असल लगा दोस्तों कमेंट करके जरूर बचाइए जो student नहीं है चनल को जरूर सब्सक्राइब करके notification bell को भी जरूर उन कर लिजिए और इसी तरीके का वीडियो आपको प्रवाइड होता रहेगा और दोस्तों इसका question आपक को वहां से आप इसका दोस्तों बहुत सारे जीके के question और mathematics के question भी आपको PDF आसानी से मिल जाएगा ठीक है और साथ मेरे Facebook ग्रूप पेज है अभ्यास online class सर्च कीजिए वहां से भी आपको इसका वीडियो मिल जाएगा तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जान करी क के सांथ मुझे दीजिए जाजा टेक कर आल देवास्ट जाहें देजिए